तो हेलो एंड welcome दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो चलिए आज को सीखते हैं। तो आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अपने instagram पर online होते हुए भी offline कैसे आप देख सकते हो, या फिर आप जब online होते हो और फिर offline कर देते हो तो वहाँ पर लास्ट सीन भी कोई भी देख सकता है कि यह कब online आया था। तो इस इसे दोनों को ही आप कैसे बंद कर सकते हो, जैसे online को बंद कर सकते हो और लास्ट सीन जो दिखता है उसको भी आप ऑफ कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज की इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो आपको चला जाना अपनी instagram की जो एप्लीकेशन होती है उस पर, और यहाँ पर instagram की एप्लीकेशन मैंने ओपन कर ली। ओपन होने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने देखने को मिलेगा जब ये ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको जाना अपनी जो प्रोफाइल का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा तो उस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर प्रोफाइल पर क्लिक कीजिएगा। प्रोफाइल पर ओपन होने के बाद यहाँ पर अब यहाँ पर ऐसे होने के बाद यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ थ्री लाइन जो ऊपर दिख रही होगी उस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर थ्री लाइन पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखेगा नीचे नीचे जो settings का ऑप्शन आ रहा है वो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर settings को ओपन कर लीजिएगा। settings को ओपन करने के बाद अब यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे आपको। तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है जो प्राइवेसी का ऑप्शन आ रहा होगा जो कि लॉक बना हुआ है और यहाँ पर प्राइवेसी लिखा हुआ है। तो यहाँ पर प्राइवेसी का जो ऑप्शन है उस पर आपको क्लिक करना है। मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद फिर से आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जैसे स्टोरी है, गाइड से है, एक्टिवेट स्टेटस है, एक्टिविटी स्टेटस है और मैसेजेस है, और भी सारे बहुत सारे ऑप्शन है। तो मैं आपको सभी पढ़कर नहीं बता रहा हूँ, सिर्फ थोड़े से ही बता रहा हूँ। तो यहाँ पर ऐसा आने के बाद आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना, आपको यहाँ पर जो एक ऑप्शन दिख रहा होगा जो कि प्रोफाइल का लोगो बना हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हो एक्टिविटी स्टेटस। यहाँ पर एक्टिविटी स्टेटस जो लिख कर आ रहा है यहाँ पर आप देख सकते हो एक्टिविटी स्टेटस। तो आपको यहाँ पर एक्टिविटी स्टेटस पर आपको क्लिक करना है। तो then यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ मैं। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर शो एक्टिविटी स्टेटस, तो यहाँ पर इसको ऑन रहेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो ब्लू कलर में आ रहा है इसको ऑन रहेगा। तो यहाँ पर इसको आपको क्लिक करना है इस पर एक बार और यहाँ पर इसको ऑफ कर दीजिएगा। ऑफ होने के बाद यहाँ पर आप पढ़ भी सकते हो किस यूज़ में आता है ये। तो यहाँ पर जैसे आप कभी भी online जाते हो तो किसी को भी पता नहीं चलेगा कि ये बंदा online है, या फिर आपको जब online करके offline करते हो तो यहाँ पर कोई भी नहीं देख सकता कि आपको मतलब कौन कब online आए थे या फिर लास्ट सीन आप कब online थे। तो इस तरीके से इसको ऑफ कर दीजिएगा। अब यहाँ पर सिंपली आपको बैक आना है और कुछ भी नहीं करना और ये सेटिंग कंप्लीट हो चुकी है। तो इस तरीके से आप भी अपने instagram पर online होते हुए भी offline कैसे देख सकते हो। तो इसी तर, इसी तरीके से आप भी इसको यूज़ कीजिएगा और आप भी इसका फ़ायदा उठाइएगा। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी दोस्तों। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर देना। और चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।